आज हम बात करते हैं Learn Computer in 7 Days जो पूरा ओनलाइन और जिसकी help से आपको जोग मिलने में आसा नहीं रहेगी और आप Computer Operator बन जाएंगे तो चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं यह पूरे साथ दिन हम लोग क्या-क्या activity करेंगे कौन से software यूज़ करेंगे और क्या-क्या सिखेंगे सबसे पहले दिन हम क्या बात करेंगे? Computer कैसे start करना है? Restart कैसे करना है? Computer को shutdown कैसे करना है? उन सब के बारे में फिर हम बात करेंगे computer parts के बारे में, फिर input और output device, फिर operating system के बारे में, hardware and software related, फिर computer memory के बारे में, icon, menus, फिर हम बात करते हैं my computer और drive installation, folder creation, folder कैसे rename करना है? कैसे delete करना है? और कैसे recycle मिन का use क्या होता है? Day 2, calculator कैसे use करना है? command prompt, notepad, wordpad, file कैसे create करना है? save, cut, copy, paste and delete, फिर paint के बारे में तीसरे दिन पर हम बात करेंगे MS Office, word के बारे में, means Microsoft word, उसमें letter कैसे लिखना है, table कैसे create करना है, background कैसे check करना है, paragraph, image insert करना, printing, text element, page setup, password कैसे set करना है? Day 4, PowerPoint के बारे में बात करते है, presentation, theme, effect, hyperlink कैसे add करते है, slide की effect कैसे change करते है, password कैसे set करते है, Day 5, Excel के बारे में बात करते है, create meaningful seat, sheet कैसे create करना है, cell addressing कैसे करना है, formula कैसे add करना है, page setup कैसे करना है, chart कैसे create करना है, Day 6, उस दिन हम बात करेंगे internet के बारे में, उसमें email कैसे create करना है, उसका use कैसे करना है, कैसे email send करना है, किसी एक को या फिर बहुत सावे लोग को, फिर draft कैसे, draft में कैसे save होता है, file attach कैसे करना है, और online video कैसे देखना है, Day 7, last day, उसमें हम बात करेंगे control panel के बारे में, program कैसे install करना है, कैसे uninstall करना है, कैसे disk, मतलब drive जो होती है, c drive, d drive, उसका partition कैसे करना है, फिर, devices and printer, मतलब आपके computer में, कैसे printer connect करना है, कैसे उसको remove करना है, कौन सा printer by default आपको रखना है, उन सब के बारे में, फिर set computer password, computer का password कैसे set करना है, basic intro to other useful software, और जो basic software है, उसके हम बात करेंगे, ठीक है, तो यह पूरे साथो दिन का agenda है, जो हम अगले वीडियो में upload करने वाले है, day by day, थेंक्यू फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा, तो like and share कीजिएगा, और आने वाली updates के लिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, थेंक्यू,